नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। आज हम जिस कार के बारे में बात करेंगे वो है skoda का एक धमाकेदार मॉडल, जिसका बेस वेरिएंट ही अपने आप में एक शानदार विकल्प बन जाता है कि जो सात दशमलव आठ नौ लाख रुपए में मॉडल आ रहा है उसमें आपको क्या कुछ मिलेगा। देखिए दोस्तों, सामने जो आपको दिख रही है का बेस मॉडल है। इसमें आपको जो है यहाँ पे अलॉय व्हील्स नहीं बल्कि यहाँ पे आपको इसमें स्टील रिम्स देखने को मिलने वाले हैं। बट जो गाड़ी है बहुत ही ज्यादा प्यारी और बहुत ही ज्यादा उम्दा लग रही है। इसी के साथ साथ अगर फ्रंट की बात करें तो दोस्तों फ्रंट में भी अब की बार ने कोई कमी नहीं छोड़ी है, क्योंकि इसके बेस मॉडल से ही अब की बार आपको फ्रंट में डी आर एल देखने को मिलेंगी। क्नॉइस साथ ही साथ ये एल ई डी हेडलाइट का जो सेटअप आपको देखने को मिल रहा है ये बेस एंड मॉडल से ही देखने को मिलने वाला है, जिसकी वजह से जो है अपने आप में एक बेहतरीन विकल्प बन जाती है उन लोगों के लिए जो सात लाख अस्सी हजार में एक ऐसी गाड़ी ढूंढ रहे थे। देखिए दोस्तों, इस प्राइस में अब जो भी गाड़ी आएगी वो मुंह की मात खाने वाली है, क्योंकि एक जर्मन गाड़ी है और इन लोगों ने इतने भयंकर प्राइसिंग रख के ये तो दिखा दिया है कि गाड़ी जो है वो जबरदस्त रहने वाली है। अब साइड प्रोफाइल की तरफ चले यहाँ पे तो आप लोगों को यहाँ पे body colour, door handles, base end models ही देखने मिल जाएंगे। यहाँ पे बात करें तो इधर भी आप देख सकते हो base end model, roof rails वगैरह जैसी चीज है, बेस एंड मॉडल्स से ही देखने को मिलेंगे। रियर की बात करें तो बहुत ही शुक्र है कि skoda ने अब की बार इसके अंदर कनेक्टेड टेल लाइट नहीं दी और यह गाड़ी जो है ये काफ़ी हद तक आपको ऑडी की क्यू टू से देखने को मिलती है। तो चालीस पचास लाख रुपए की गाड़ी वाले फीचर मात्र सात लाख अस्सी हजार रुपए की इस गाड़ी में आपको जब मिल रहे हैं तो इस चीज़ का क्या कहना। इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को उल्टी एल शेप की जो है डेलाइट देखने को मिल रही है, जो बहुत ही ज़्यादा AMAZING लुक्स देती है। पीछे रिफ्लेक्टर्स जैसी चीज़ें जो है ज़बरदस्त बना देती है। एक दशमलव शून्य टी एस I engine आता है। अब बात कर लेते हैं कि कौन से कौन से कलर विकल्प में यह गाड़ी आपको मिलने वाली है। तो सबसे पहला कलर जो इसमें दिया जाएगा वो जाएगा ओलिव गोल्ड कलर। यहां से आप चेक आउट कर सकते हो। हालांकि एक ग्रीन लग रहा है बट कंपनी इसको ओलिव गोल्ड नाम देती है, क्योंकि इसमें आपको हल्की फुल्की गोल्डन शेड देखने को मिलेंगे, तो इससे कंपनी इसको ओलिव गोल्ड फुकराती है। पर ठीक है, वैसे आपको इसकी जो ग्रिल है वह दिखने लग रही होगी, तो फ्रंट की जो ग्रिल है वह भी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और बहुत ही ज़्यादा प्यारी लग रही है। यहाँ से जी हाँ दोस्तों, यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। पीछे आपको skoda लिखा मिल जाता है ब्लैक कलर की प्लेट में। हालांकि अगर नहीं भी होती तो भी गाड़ी जो है सही लुक देती है। यहाँ से आ जाती है रेड कलर। रेड कलर में नो डाउट ये गाड़ी जो है काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव लगती है और इस कलर को टॉर्नेड और रेड पुकारा जाता है।
टोनेड और रेड कलर इसीलिए आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा क्योंकि जर्मन गाड़ियों में मोस्टली जो रेड कलर है, वह काफ़ी ज़्यादा बढ़िया निकल के आता है। क्नॉइस रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा प्यारा और AMAZING लगने लग रहा है। ब्लैक कलर हम लोगों ने आपको पहले भी दिखा दिया तो यहाँ से आप एक बार चेक आउट कर सकते हो। उसका ब्लैक कलर जो है वो कैसा लगने लग रहा है और कैसा नहीं मेरे से पूछा जाए। ब्लैक कलर भी नो डाउट काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक्स देने लग रहा है। इसी के साथ साथ ब्रिलियंट सिल्वर कलर की तरफ अगर हम आ जाए यहाँ से तो इसका ब्रिलियंट सिल्वर कलर जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगने लग रहा है। ब्रिलियंट सिल्वर कलर में आप लोग चेकआउट कर सकते हो जो है अपने आप में ज़बरदस्त लुक्स देने लग रही है। दोस्तों जी हाँ, ज़बरदस्त लुक्स के साथ ये गाड़ी जो है इतिहास रचने वाली है, क्योंकि सेवन पॉइंट नवासी शून्य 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 में आपको एक जर्मन गाड़ी मिल रही है। सोच रहे हो दोस्तों यहाँ से अगर हम वाइट कलर देखें इस गाड़ी का तो ये चेकआउट कर सकते हो। वाइट कलर भी जो का है काफ़ी ज़्यादा वाइट होता है, दूसरी गाड़ियों में पीला मिलता है बट इसमें वाइट कलर मिलता है। क्लैडिंग आप चेकआउट कर सकते हो, क्लैडिंग आपको कैसी लग रही है दोस्तों ये भी लिख के बताएगा। यहाँ पे आपको क्रोम डोर हैंडल्स जो है वो देखने को जाते हैं। दोस्तों चलते हैं इसके इंटीरियर की तरफ की बेस एंड मॉडल का इंटीरियर कैसा रहेगा। तो जी हाँ दोस्तों, ये है आपकी का बेस मॉडल सात डॉट नवासी शून्य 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 में ये जो बेस मॉडल है ये सबकी पूंगी बजाने के लिए तैयार है। दोस्तों ये चेक आउट कर सकते हो आप लोग। इसमें बीच में आपको बड़ा सा एक डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर तो नहीं मिलता, बट यहाँ पे आपको एनालॉग मीटर मिल जाता है। ये सेम वही एनालॉग मीटर है जो आप लोगों ने कुशाक में भी देखा होगा। साथ ही साथ बीच की बात करें तो मिड में आप लोगों को डिजिटल डिस्प्ले देखने को मिलती है जो अच्छी है। इसी के साथ सौ बहत्तर वेज पोर्क स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाता है, का लोगो इस दर मिल जाता है। ऊपर की बात करें तो यहाँ पे आप लोगों को ऊपर की तरफ लाइट्स ऑन ऑफ करने का स्विच मिल जाता है, ऑफ का एक बटन मिल जाता है। इधर की बात करें तो दोस्त यहाँ से आप चेक आउट कर सकते हो। इधर है जो मिडिल में आपको इसको ऑटोमेटिक तो नहीं बोलेंगे, मैनुअल जो है आप लोगों को बीच में मिरर देखने में मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ से साइड की बात करें तो ट्विटर सास देखने को मिल जाता है। बीच की तरफ कोई स्क्रीन नहीं दी गई है। इसमें बेस एंड मॉडल है इसलिए स्क्रीन नहीं, बट skoda की बैचिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप चेक आउट कर सकते हो ट्रिपल कलर इंटीरियर 123, यहाँ पे वाइट कलर का काम मिल जाता है। नीचे नीचे की बात करें यहाँ से आप चेक आउट कर सकते हो। एसी जो है वो मैनुअल देखने को मिल रहा है, हालांकि मैनुअल एसी इतना बॉदर नहीं करता है। बट गाइस गाड़ी जो है बहुत ज़्यादा प्रीमियम लुक्स है वो देने को मिलेंगे आपको। यहाँ पे बीच में आप लोगों को चार्जिंग पोर्ट 6 गियर बॉक्स वाला गेयर मिल जाता है। इंजन जो है इसका बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है।
बताया जा रहा है ज़ीरो दो सौ मात्र ये दस सेकंड में गाड़ी स्पीड पकड़ लेगी। तो आप सोचो क्या प्राइस जो है इसका बनाया गया है। अब की बार इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप चेक आउट कर सकते हो। पावर विंडो के साथ साथ वाइट जो काम है वो पैनल्स पे भी देखने को मिल जाता है। साइड प्रोफाइल की बात कर रहे थे, यहाँ पे चारों पावर विंडोज हमें देखने को मिल जाती है। इसी के साथ साथ यहाँ पे आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। जो आपका मिरर है वो भी एडजस्टेबल मिल जाता है। यहाँ से ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा AMAZING दी गई है। दोस्तों इंटीरियर जो है वो अच्छा है, गाड़ी का इतना ज़्यादा बेसिक नहीं लग रहा। यहाँ से देखें तो अगर आप बीच में डिस्प्ले वगैरह लगा ले और म्यूजिक सिस्टम ज़बरदस्त लगवा ले तो एक गाड़ी जो है आप लोगों को नो डाउट AMAZING फील दे देगी। इसी के साथ साथ सीट्स का डिज़ाइन है वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। बीच की बात करें तो यहाँ पे जो है आप लोगों को हाथ रखने के लिए एक स्पेस मिल जाती है, यानी कि आमर्श मिल जाता है और उसका आमर्श जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। दोस्तों साइड की बात करें तो साइड में जो है आप लोगों को यहाँ पे कपड़े का काम मिल जाता है। दोस्तों इधर बात करें तो छह एयरबैग जो है स्टैंडर्ड रखे गए। दोस्तों हेड रेस्ट जो है वो भी काफ़ी अच्छे डिज़ाइन का बनाया गया। दोस्तों यहाँ पे अगर पीछे की तरफ चले तो पीछे में आप लोग चेक आउट कर सकते हो, तीनों में जो है आपको एड्रेस मिल जाता है, कंफर्टेबल मिल जाएंगी सीट्स जो है वो भी। दोस्तों यहाँ पे अरियर में आर्म रेस्ट आपको बेस एंड मॉडल्स ही देखने को मिल जाता है। दोस्तों तो ये वाली चीज़ ने इस गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त बनाया है। सेवन पॉइंट नवासी शून्य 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 में आपको भर भर के फीचर्स जो है में देखने को मिल रहे हैं। क्नॉइस बात करी जाए जो गाड़ी है नो डाउट काफ़ी ज़्यादा अच्छे सेल्स फिगर लेके आने वाली है दोस्तों, और और तो और इसमें 25 जो फीचर्स है। तो दोस्तों इस कार के बेस मॉडल में इतने सारे फीचर्स मिलने के बाद आपको क्या लगता है, कमेंट्स में ज़रूर बताएं।